इस चमत कारिक व्रिक्ष कुछूने मात्र से मिट जाती है थकान वैसे तो पारिजात्व व्रिक्ष पूरे भारत में पाई जाते हैं पर किंटूर में स्थित पारिजात वरिक्ष अपने आप कई मायनों में अनूठा है और यह अपनी तरह का पूरे भारत में एकलोता पारिजात वरिक्ष है उत्तर प्रदेश के बारा बंकी जिला मुख्यालेव से 38 किलोमीटर की दूरी पर किंटूर गाउं है जहां ये धिवे वरिक्ष लगा है कहते हैं कि इस पारिजात के वरिक्ष कुछुने मातर से सारी ठकान मिट जाती है आमतर पर पारिजात वरिक्ष 10 फीट से 25 फीट तक उंचा होता है पर किंटूर में स्थित पारिजात वरिक्ष लगभग 45 फीट उंचा और 50 फीट मोटा चौडा है इस पारिजात्व रिक्ष की सबसे बड़ी विशेशता यह है कि यहां अपनी तरह का इकलोता विक्ष है क्यूंकि इस पारिजात्व रिक्ष पर बीज नहीं लगते हैं तथा इस विक्ष की कलम बोने से भी दूसरा विक्ष तैयार नहीं होता है पारिजात्व रिक्ष पर जून के आसपास बेहत खूबसूरत सफेद रंग के फूल खिलते हैं पारिजात के फूल केवल रात को खिलते हैं और सुबै होते ही मुर्जा जाते हैं इन फूलों का लक्षमी पूजन में विशेश महत्व है पर एक बात ध्यान रहे कि पारिजात्व रिक्ष के वे ही फूल पूजा में काम लिये जाते हैं जो वरिक्ष से तूट कर गिर जाते हैं वरिक्ष से फूल तोड़ने की मना ही है पारिजात्व रिक्ष का वर्णन हरिवनस पुराण में भी आता है हरिवन नश्च पुराण में इसे कलप व्रिक्ष कहा गया है जिसकी उत्पत्ती समुंद्र मन्थन से हुई थी और जिसे इंद्र ने स्वर्गलोक में स्थापित कर दिया था हरिवन नश्च पुराण के अनसार इसको छुने मात्र से ही देव नर्तकी और रशी की थकान मिट जाती थी पारिजात व्रिक्ष कैसे पनहुचा प्रित्वी पर एक बार देव रशी नारत जब धर्ती पर श्री कृष्ण से मिलने आये तो अपने साथ पारिजात के सुंदर पुष्प ले कर आये उन्होंने वो पुष्प श्री कृष्ण को भेट किये श्री कृष्ण ने वो पुष्प साथ बैठी अपनी पत्नी रुकमनी को दे दिये लेकिन जब श्री कृष्ण की दूसरी पत्नी सत्य भामा को पता चला कि स्वर्ग से आये पारिजात के सारे पुष्प श्री कृष्ण ने रुक्मनी को दे दिये तो उन्हें बहुत क्रोध आया और उन्होंने श्री कृष्ण के सामने जिद्ध पकड़ ली कि उन्हें अपनी वाठिका के लिए पारिजात्वरिक्ष चाहिए। इंद्र ने पारिजात्वरिक्ष को फल से वन्चित हो जाने का श्राप दे दिया और तब ही से पारिजात्वरिक्ष फल विहीन हो गया। संग्रक्षित व्रिक्ष पारिजात्वरिक्ष के अयतेहासिक महत्व इसकी दूर लबता को देखते हुए सरकार ने इसे संग्रक्षित भोशित कर दिया है। भारत सरकार ने इस पर एक डाक टिकट भी जारी किया है। पारिजात का आयूरवेदीक महत्व पारिजात को आयूरवेद में हर सिंगार भी कहा जाता है। इसके फूल पते और चाल का उप्योग गाशदी के रूप में किया जाता है। इसके पत्तों का सबसे अच्छा उप्योग ग्रिद्रसी, साय अटिका, रोग को दूर करने में किया जाता है। इसके फूल दिल के लिए भी अच्छी और शर्दी माने जाते हैं।